चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। आज हम बना रहे हैं मिक्स दाल। इसमें हमने पाँच तरह की दालें ली हैं, चने की दाल, मूंग की दाल, मसूर की दाल, उड़द की दाल और अरहर की दाल। सभी दालों को बराबर मात्रा में लेंगे और 10 मिनट के लिए फूलने देंगे। उसके बाद हम इसको कुकर में डालेंगे। एक कप दाल के लिए हम तीन कप पानी लेंगे और उसके बाद इसमें हम आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक डाल के ढक देंगे। कुकर का प्रेशर लगाएँगे। उसमें हम चार सीटी आने तक का इंतज़ार करेंगे। इस समय गैस की फ्लेम बिल्कुल हमारी धीमी रहेगी। चने की दाल देर से पकती है, इसलिए हम इसे धीमी आंच पर ही पकाएँगे। और जब तक प्रेशर अच्छे से ठंडा ना हो जाए, तब तक हम इसे खोलेंगे नहीं। जब तक हमारी दाल पक रही, चलिए हम बघार की तैयारी लगाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक मीडियम प्याज, मीडियम लाल टमाटर, दो हरी मिर्च, दो खड़ी लाल मिर्च, पाँच छः बारीक कटी लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ी सी धनिया की पत्ती। इसके बाद हम पैन गरम करेंगे। पैन में एक चम्मच घी या तेल जो आप पसंद करें डालेंगे और आधा चम्मच जीरा चटकने के लिए छोड़ देंगे। जीरा जब अच्छे से चटकने लगेगा तो उसमें हम बारीक कटे लहसुन डाल देंगे और लहसुन को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। दाल की छौंक में लहसुन अच्छा पक जाता है, खरा सा तो अच्छा लगता है उसका फ्लेवर। और उसके साथ ही दो खड़ी लाल मिर्च डाल देंगे। धीमी आंच में इसको अच्छे से पकाएँगे। जैसे जैसे लहसुन पकता है उस, उस उसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग हमारे पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है, खाने को पचाने में काम करती है। उसके बाद हम इसमें बारीक कटे हरी मिर्च और किसा हुआ अदरक डाल देंगे। धीरे धीरे इनको भी भून के पकाएँगे। अदरक का कच्चापन निकल जाना चाहिए। मिक्स दाल में अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। जब हमारी अदरक और हरी मिर्च पकने लगेगी तो उसमें बारीक कटी प्याज डाल देंगे। इस समय गैस की फ्लेम बिल्कुल धीमी रहेगी और प्याज को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। अब हमारी प्याज पक गई है। इसके बाद हम उसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे। इसको भी धीमे धीमे पकाएँगे। टमाटर को ढक देंगे। ढक देने से टमाटर जल्दी गल जाते हैं और गल जा, जब टमाटर पूरी तरह से गल जाएँगे तो इसमें हम अपनी दाल डाल देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। दाल डाल देंगे हम थोड़ी थोड़ी करके दाल को डालेंगे। अलग से पानी डालने की ज़रूरत नहीं, हमारी दाल में पर्याप्त पानी था पहले से ही। और उसको अच्छे से पकने देंगे एक बार, ताकि हमारी दाल में सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। थोड़ी देर दाल को ढक के पका देंगे।
अब देखिए हमारी दाल उबलने लगी है। फिर उसको हम ढक के रख देंगे। दस मिनट बाद ये खाने के लिए तैयार है। इसको गर्मा गर्म चावल और अचार के साथ एंजॉय करिए। Thank you. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए।